धनु राशि। ओम नमः शिवाय मित्रों, आज मैं आपको 21 से लेकर 27 तारीख तक का नवंबर महीने का साप्ताहिक राशिफल बताऊंगी, तो गौर से बने रहिएगा। धनु राशि वाले जातकों के लिए आने वाला यह सप्ताह मिला जुला रहेगा। यह सप्ताह दरमियान जातक को सब कुछ बैलेंस करके चलना पड़ेगा। यह सप्ताह दरमियान जातक को काफ़ी समय से रुके हुए कार्य को पूरा करने के लिए अभी ज़्यादा ढील नहीं करनी है, वरना बाद में ज़्यादा देर हो सकती है। यह सप्ताह दरमियान जातक को अपने खर्चों को नियंत्रण में रखना होगा और सब कुछ बैलेंस करके चलना होगा, वरना आगे जाके आपको आर्थिक समस्या परेशान कर सकती है। यह सप्ताह दरमियान जातक को अपने वर्क प्लेस में किसी से भी ज़्यादा बहस में नहीं पड़ना है, वरना आपके सभी काम बिगड़ सकते हैं। यह सप्ताह दरमियान जातक को धैर्य से और सूझबूझ से काम लेना होगा। यह सप्ताह दरमियान आपको अपने व्यवसाय क्षेत्र में सख्त मेहनत करनी होगी और सबसे बनाए रखनी होगी, वरना आपके काम बिगड़ सकते हैं। यह सप्ताह दरमियान जातक को सख्त मेहनत करनी होगी, तभी अच्छे परिणाम प्राप्त हो पाएंगे। यह सप्ताह दरमियान थोड़ा सा सावधान रहना होगा और किसी पर ज़्यादा भरोसा नहीं करना है, तो आप बड़ी परेशानी से बच सकते हो। यह सप्ताह दरमियान जातक अपने परिवार में किसी सदस्य की सेहत को लेकर थोड़ा सा चिंतित रह सकता है। यह सप्ताह दरमियान जातक को अपने लव वंस को, पार्टनर को ज़्यादा समय देना होगा और उनकी फीलिंग्स की कदर करनी होगी, वरना वो आपसे नाराज़ हो सकता है और रिश्तों में दूरियां आ सकती है। इसीलिए आपको इस बात का खास ख्याल रखना है कि आपके लव वंस, आपके पार्टनर को ऐसा ना लगे कि आपके लिए वो स्पेशल नहीं है। इसीलिए आपको उनको स्पेशल फील करवाना होगा, जिससे आपका रिश्ता गहरा हो पाएगा और रिश्तों में प्यार बढ़ेगा। यह सप्ताह दरमियान जातक का लकी नंबर चार रहेगा और उनका लकी कलर ग्रे रहेगा। यह सप्ताह दरमियान भगवान गणेश जी की पूजा आपके लिए लाभदायी साबित होगी।